हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा और ये एक क्विक वीडियो है Fyers Regular Order पे। तो सारा पूरा सेटअप बना हुआ है, बस मैं आपको रेगुलर ऑर्डर कैसे लगाते हैं और क्या-क्या चीज़ क्या काम करती है उसके बारे में बताऊंगा। तो हम यहाँ सेंटेक्स पेज पे आ गए, बीटा सेंटेक्स पेज है और यहाँ हमने Fyers बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट होता है, Fyers सेलेक्ट कर रखा है और जो वीडियो है वो रेगुलर ऑर्डर के ऊपर है, तो हम रेगुलर ऑर्डर सेलेक्ट करेंगे या हम सिंबल का नाम देंगे, आईओसी दे देते हैं जिस सिंबल पे हमें काम करना है, आईओसी, और ये कैपिटल में सेलेक्ट करेंगे, स्मॉल में करेंगे तो ऑर्डर नहीं जाएगा। उसके बाद आईओसी किस एक्सचेंज के अंदर आता है, एनएसई के अंदर आता है, हम एनएसई सेलेक्ट करेंगे। फिर क्वांटिटी कितनी लेना चाहते हैं, वन लेना चाहते हैं, और ट्रांजैक्शन टाइप क्या है, बाय है सेल है, बाय करना चाहते हैं। कोई इस टाइप के ऑर्डर में बाय सेल करना चाहते हो आप, तो उसके लिए आपको मार्केट ऑर्डर, लिमिट ऑर्डर है, तो मैं दोनों के ऊपर वीडियो अभी इसी वीडियो में दिखा दूंगा आपको। तो हम पहले मार्केट कर लेते हैं, उसके बाद आपसे प्रोडक्ट टाइप पूछा जा रहा है, जो एनएससी है वो इंट्राडे और सीएनसी के अंदर आता है, हम इंट्राडे में करना चाहते हैं। जनरेट कोड, ये कोड जनरेट हो गया है और अगर हम इसे ट्रिगर कराएंगे तो यहाँ पर एक मार्केट ऑर्डर लग जाएगा। तो इसके लिए मैं अपने ट्रेडिंग व्यू अकाउंट पे चलता हूँ और ट्रेडिंग व्यू अकाउंट पे चलने के बाद यहाँ पर आप कोई भी चार्ट से ऑर्डर को ट्रिगर करा सकते हैं। अभी के लिए मैं आपके सामने चलो आईओसी ही ले लेता हूँ, आईओसी, और ये आईओसी मैंने चार्ट ले लिया। यहाँ पर मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन डालता हूँ और राइट क्लिक करता हूँ। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर एज एक टैग डाल देता हूँ, आप कोई भी टैग डाल सकते हो। इधर मेरे को सेंटेक्स डालना वो मैंने डाल दिया। वेबहुक यूआरएल चाहिए, काफ़ी लोग क्या करते हैं वेबहुक यूआरएल के लिए जो इंडियन मार्केट का इसे सेलेक्ट करके कॉपी करते हैं, ये टाइटल इसे कॉपी नहीं करना, आपको इस बटन पे क्लिक करना और कॉपी करना है। और फिर मैं चलता हूँ यहाँ पर और वेबहुक यूआरएल चेंज कर देता हूँ। इससे पहले फॉरेक्स मार्केट का वेबहुक यूआरएल था और ये क्रिएट करा। क्रिएट करने के बाद अब आप देखोगे कि यहाँ पर एक अलर्ट्स बन गया होगा टैग नाम से। मैं और अलर्ट्स हटा देता हूँ, जो पहले के अलर्ट्स थे उनको मैं रिमूव कर देता हूँ। अब आईओसी के अंदर आप देखोगे टैग नाम से एक अलर्ट्स बन गया है और मैं इसे ट्रिगर कराता हूँ। जैसे मैं इसे ट्रिगर कराऊंगा ऑर्डर चले जाएगा। वेट करते हैं हम, तो इधर जैसे ही ट्रिगर होगा इधर अलर्ट्स आएगा। वेट करते हैं हम, ये अलर्ट्स आया। अगर हम Fyers पे जाएंगे तो यहाँ पर अभी ऑर्डर आ जाएगा। ये आप देख सकते हो ये ऑर्डर आ गया। तो इस तरीके से आपका मार्केट ऑर्डर लगता है। अब हाथों हाथ लिमिट ऑर्डर की बात कर लेते हैं और काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम होती है लिमिट ऑर्डर को लेके, वो भी मैं क्लियर कर देता हूँ। इधर जाएंगे, डबल क्लिक करेंगे हम Fyers पे। जैसे ही Fyers पे क्लिक करेंगे यहाँ रेगुलर ऑर्डर आया, रेगुलर सेलेक्ट करा, आईओसी सेलेक्ट करा, आईओसी कर देते हैं। उसके बाद एनएससी करा, क्वांटिटी वन डाली। ये एक्सचेंज में हमें एक्सचेंज वो लेना है जो जो सिंबल जिस एक्सचेंज में आता हो।
उसके बाद ट्रांजैक्शन टाइप बाय करा। अब लिमिट पे आ जाते हैं। अब लिमिट पे पीआर का ऑप्शन है, इसको लेके लोग काफ़ी कंफ्यूज होते हैं। पीआर है क्या? ये प्राइस रेंज है। जैसे जब हमारी कोई चीज़ ट्रिगर होती है, वो चीज़ सौ रुपये की चल रही है और हमें उससे नीचे लेनी है, लिमिट ऑर्डर लगाना है तो हमें उससे नीचे लेनी है। सपोज मानो मुझे निन्यानवे पे लेनी है तो मेरे को 99 नहीं डालना पड़ेगा, यहाँ वन डालना पड़ेगा कि एक रुपये नीचे जो भी करंट प्राइस है उससे एक रुपये माइनस होके जो भी प्राइस आए वो लग जाए। अगर हम परसेंटेज सेलेक्ट कर देंगे तो एक परसेंट नीचे लग जाएगा। अभी हम परसेंटेज यूज़ नहीं करते, हम ओनली वन डालते हैं, इंट्राडे कर देते हैं, जनरेट कोड करते हैं। जैसे जनरेट कोड करेंगे सेंटेक्स जनरेट हो गया, कोड को कॉपी करेंगे। दोबारा से मैं हॉरिजॉन्टल लाइन से इसे ट्रिगर करा के दिखाता हूँ आपको। मैं इधर गया, एडिट करा और मैंने इस सेंटेक्स को चेंज कर दिया। जैसे मैंने चेंज करा, चेंज करने के बाद आप देखोगे कि ऑर्डर के अंदर कोई भी ऑर्डर नहीं है वर्किंग ऑर्डर के अंदर, क्योंकि ये पेंडिंग ऑर्डर लगेगा। तो अभी हम मैं आपके सामने इस ऑर्डर को ट्रिगर कराता हूँ। जैसे मैं इसे ट्रिगर कराऊंगा यहाँ अलर्ट्स आएगा, वेट करते हैं हम अलर्ट्स का, अलर्ट्स आया और यहाँ पर वो ऑर्डर लग जाएगा। तो अभी प्राइस चल रहा है एटी फोर रुपीज़ और अगर आप देखोगे तो एटी थ्री रुपीज़ पे ये लग गया एक रुपये नीचे, क्योंकि हम इसने क्या करा, जो करंट प्राइस जो ट्रिगर हुई है उस वैल्यू का करंट प्राइस से एक रुपये माइनस कर दिया। तो इस तरीके से लिमिट ऑर्डर लगते हैं। आई होप आप समझ गए होंगे। Thank you for watching this video and bye.